Welcome to SSS defence Academy friends, आज के इस वीडियो सेशंस में हम लोग डिस्कस करेंगे Indian airforce X Y group का जो एग्जाम कंडक्ट हुआ है 5/11/2020 को 1st shift में। हमें लगभग 40 प्लस क्वेश्चंस मिल चुका है, जिसमें आपको जीके के क्वेश्चंस प्रोवाइड करूंगा, इंग्लिश के और मैथ और रीजनिंग सबका यहाँ पर क्वेश्चंस लेकर आ गया हूँ। वीडियो मैं थोड़ा लेट लेकर आ रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा आज थोड़ा मुझे काम था, इसलिए आज लेट हो गया। आ, इसके बाद मैं सेकेंड और थर्ड का भी लाऊंगा। और फ्रेंड्स मैं आप सभी को बता दूं, मैं आपको प्रोवाइड किया था 2010 से लेकर 2019 तक इंडियन airforce के एग्जाम में जितने भी जीके के क्वेश्चन बने थे सबका एक वीडियो प्रोवाइड कर दिया किया था 38 मिनट्स का, और साथ में उसका पीडीएफ सेम। यदि आप उसको पढ़ के जा रहे हैं तो आपको 100% मैं आपको बिलीव दिलाता हूं कि उसी में से क्वेश्चंस आ रहा है। जो भी एग्जाम देकर आ रहे हैं वो आप देख सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि कैसा उनका रिस्पॉन्स है, या आप खुद से एनालिसिस कर सकते हैं उस वीडियो को देखकर। तो आप उस वीडियो को जरूर वॉच करके जाएं जिन कैंडिडेट का आगे एग्जाम है। तो चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं। और फ्रेंड्स इसका पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं बताता हूँ कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था 1st shift में। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो इसका आंसर था doctor S Jaishankar. Second question पूछा गया था, इजराइल देश की मुद्रा क्या है? तो ये इजराइल स्केल है, इसका आंसर था। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो ये डोनाल्ड ट्रंप। फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया था, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? तो ये अकबर ने किया था। फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया था, अनुच्छेद 17 का संबंध किसे है? तो ये छुआछूत संबंधित से है ये। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च। रिपीटेड क्वेश्चन है, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, कोनारू हम्पी का संबंध किस खेल से है? तो ये चेस के एक प्लेयर है। एट क्वेश्चन पूछा गया था, फ्रांस की राजधानी क्या है? तो ये पेरिस, ये भी फेमस क्वेश्चन है। नाइन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के प्रथम सीडीएस कौन है? तो मैं आपको करंट के क्वेश्चन से बताया था कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये फर्स्ट टाइम बने हैं बिपिन रावत, तीनों सेनाओं के मिलाकर एक सीडीएस पोस्ट बनाया गया, चीफ डिफेंस स्टाफ बनाया गया है। टेंथ क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे बड़ा टेलीस्कोप कहाँ लगाया गया है? तो ये चाइना में लगाया गया है। एलेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो ये 6 वर्षों का होता है। ट्वेल्थ क्वेश्चन पूछा गया था, कौन से चीनी यात्री हर्षवर्धन के काल में भारत आए थे? तो ह्वेन सांग हो जाएगा। थर्टीन क्वेश्चन देखिए, मैकमोहन रेखा किन देशों के बीच है? तो ये भारत और चाइना के मध्य है मैकमोहन रेखा। फोर्टीन क्वेश्चन देखिए, डी बी एम एस का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका हो जाएगा database management system. Fifteen question पूछा गया था, कमेटी और म्यूजियम का करेक्ट स्पेलिंग, तो ये देख सकते हैं करेक्ट स्पेलिंग, ये भी पूछा गया था। सिक्सटीन नंबर पूछा गया था, सेशंस का एडजेक्टिव क्या होगा? तो सेशनल हो जाएगा इसका आंसर। एक देखिए पैसेज आया था, crow and peacock peacock base पर आया था, रिलेटेड एक पैसेज दिया गया था जिसे 4 क्वेश्चन पूछा गया था।
हाँ, एटीन, एटीन क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ से चार या पांच फीलर्स आ रहे हैं, जैसे वर्ब एग्रीमेंट से क्वेश्चन आ रहा है, जैसे सिंटेक्स होता है ना, तो उसमें से ईच आइदर नॉर का इसमें उपयोग होता है, तो आप वहाँ से पढ़ के जाएंगे तो एक नंबर कंफर्म हो जाएगा सिंटेक्स का पार्ट पढ़ के। नाइनटीन क्वेश्चन में दो एरर का क्वेश्चन आ रहा है, हर शिफ्ट में दे रहा है। और ट्वेंटी क्वेश्चन में आप सभी को एक पी क्यू आर एस का मैच करके बनाना होता है एक सेंटेंस, वो पूछा जा रहा है। और ट्वेंटी वन में एक पूछा गया था बैड बियॉन्ड रिफॉर्म्स के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछा गया था, तो इसका आंसर था इनकॉरिजिबल। ट्वेंटी टू क्वेश्चन पूछा गया था एस्कॉर्न का एंटोनिम पूछा गया था, अब इसका ऑप्शन क्या था मुझे नहीं मालूम। ट्वेंटी थ्री पूछा गया था लूजर, लूजर का एंटो पूछा था। ट्वेंटी फोर पूछा गया था इंडस्ट्रियस का सिनोनिम्स पूछा गया था। और एक क्वेश्चन डायरेक्ट से आ रहा है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट से, और एक question active and passive voice से आ रहा है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन एक पूछा गया था fill, fill in the blanks करने के लिए, driver dash stop the bus when the red light, तो इसका आंसर था मोस्ट, फर्स्ट ऑप्शन सही था। ट्वेंटी एट क्वेश्चन था you are responsible for God for our actions no error, तो इसमें सेकंड ऑप्शन गलत था, एरर था, इसको एरर बताना था। एक क्वेश्चन था twenty nine murderer of the mass audience, तो इसका था जेनोसाइड। अब मैथ के क्वेश्चन आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। देखिए एक प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन आ रहा है, बहुत ही सिंपल तरीका का आ रहा है, और परसेंटेज से किसी शिफ्ट में एक या दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है। डेफिनेटली आप देख सकते हैं जो भी ये दे रहा हूँ यहाँ पर सिंप्लीफिकेशन से दो नंबर या एक नंबर कंफर्म है, टाइम डिस्टेंस एक नंबर कंफर्म है, ट्रिगोनोमेट्री वन क्वेश्चन फिक्स है, मेंसुरेशन से एक क्वेश्चन फिक्स है, रेशियो और एवरेज से क्वेश्चन से फिक्स है। मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं सात आठ टॉपिक मैथ का पढ़िए, इसके अलावा कुछ ना पढ़िए, सिर्फ यही से क्वेश्चन आएंगे, हर सेशंस में यही आ रहे हैं, तो आप इतना ही टॉपिक को पढ़िए, ज़्यादा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं। देखिए रीजनिंग के एक ओवरव्यू बता रहा हूँ। देखिए क्लॉक के क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे आठ बजकर दस मिनट पर कितना डिग्री का क्लॉक बनेगा, अथी दर्पण प्रतिबिंब बनेगा, इस तरह का आ रहा है क्वेश्चन। सीरीज से क्वेश्चन दो या तीन आ रहा है। और डायरेक्शंस जो होता है कि रवि इतना किलोमीटर चल के आया, फिर दाहिने मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा, फिर उसका प्रारंभ से अंतिम बिंदु का दूरी लिखा ले, इस तरह का क्वेश्चन आ रहे हैं। नॉन वर्बल में आपको बता रहे हैं जो फिगर्स के पांच क्वेश्चन वो कंफर्म है, लेकिन ये बात है कि थोड़ा सा वहाँ पर टाइम टेकन्स लग रहा है, तो थोड़ा इसलिए लेंदी हो जा रहा है। किसी किसी में दे रहा है सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन दे जा रहा है, छोटा छोटा है लेकिन थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है। तो आप जो भी है तो रीजनिंग पर थोड़ा ज़्यादा फोकस कीजिए। देखिए बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि सोचते हैं कि फिगर्स वाला बन जाएगा, लेकिन फिगर्स वाला ही टाइम टेकन होते हैं, तो इस पर ज़्यादा आपको फोकस करना है। आ, चलिए फ्रेंड्स आपको इतना ही बताना था। फर्स्ट शिफ्ट का ये भी जो भी क्वेश्चन फ्रेंड्स है आप यकीन मानिए यही क्वेश्चन था। आ, मिलते हैं सेकंड शिफ्ट में, उसके बाद थर्ड शिफ्ट को कराऊंगा। आज थोड़ा लेट था बट इसके बाद जल्दी मिलूंगा। Thanks for watching.